राधे राधे, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में होगे, स्वस्थ होगे, अच्छे होगे। देखिए 6 जुलाई से गुप्त नवरात्रे प्रारंभ हो रहे हैं। आप लोगों को शायद बड़े कम लोगों को पता होगा कि नवरात्रि चार आ, साल में चार बार आते हैं, दो गुप्त नवरात्रे आते हैं और दो उजागर नवरात्रे आते हैं। उजागर नवरात्रों की तो हम लोग विशेष पूजा अर्चना वंदना करते हैं, लेकिन गुप्त नवरात्रे भी उतने ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं जितने उजागर नवरात्रे होते हैं। बेसिकली गुप्त नवरात्रे जो होते हैं वो हमारे घर में किसी ने जादू टोना करा रखा हो, हमारे घर में किसी की बुरी दृष्टि पड़ी हो, हमारे बच्चों पे किसी ने जादू टोना करा रखा हो, इनसे संबंधित होते हैं। तो गुप्त नवरात्रों में चाहे आप पूजा करें या ना करें, लेकिन ये कुछ चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ कि आपको अवश्य करना है। नंबर वन, पहली, पहले दिन होता है प्रतिपदा, यानी गुप्त नवरात्रि के पहले दिन माता को घी का भोग अवश्य लगाएँ। मैं ये नहीं कह रही कि आप चौकी बनाएँ या फिर आप कुछ करें, ऐसा कुछ करने की आवश्यकता नहीं। केवल घर के मंदिर में ही, जो भी आपका घर का मंदिर है वहाँ पे घी लेके जाएँ और माता को घी का भोग अवश्य लगाएँ और साथ ही के साथ उस घी को दान भी कर दें, चाहे वो एक कटोरी घी हो, चाहे वो एक चम्मच घी हो, चाहे वो दो चम्मच घी हो, जिससे आपको शारीरिक रोगों से मुक्ति मिलती है और काया निरोगी होती है। अगर कुष्ठ रोग वगैरह भी होएगा ना तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। दूसरा गुप्त नवरात्रा है, माता रानी को शक्कर का भोग अर्थात चीनी का भोग लगा सकते हैं और उसको भी दान करना होता है। एक बात याद रखिए, चीनी का भोग मैं मैंने आप दोबारा कह दूँ कि चौकी लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। आ, आ, और एक अखंड जोत जला सकते हैं और मंदिर में जाके ये सभी चीज़ें रखिए अपने घर के मंदिर में, तो शक्कर रखिए और उसको दान करिए, जिससे आपको दीर्घ आयु प्राप्त होती है। तीसरा गुप्त नवरात्रा है, उस दिन माता रानी को दूध चढ़ाइए। कच्चा दूध होना चाहिए, आप पका के भी दूध चढ़ा सकते हैं। बेसिकली कच्चा दूध चढ़ाने की शास्त्रों में विधान है और उसके बाद इस दूध को आपको दान भी करना है। इससे सभी प्रकार के दुखों से आपको मुक्ति मिलती है। यह है चौथा गुप्त नवरात्रा माता रानी का। उस दिन मालपुए का भोग लगाइए। देखिए, मालपुए आप घर पे भी बना सकते हैं, बाहर से भी लेके आ सकते हैं। तो मालपुए का उस दिन भोग लगाइए। कहते हैं मालपुए का भोग लगाने पे, लगाने से सर्व बाधा से मुक्ति मिलती है। किसी भी प्रकार की कोई भी बाधा आ रही होगी तो उससे आपको मुक्ति मिल जाती है। उसके बाद आपका पांचवा नवरात्र आएगा और पांचवें गुप्त नवरात्र पे आपको माता रानी को केले का भोग लगाना है और उसके बाद ये केला दान करना है। देखिए, माता रानी को केले के भोग लगाने से परिवार में सुख समृद्धि बढ़ती है। अगर आपके परिवार में गिलह कलेश बहुत ज़्यादा रहता है तो मैं हमेशा कहती हूँ कि देखो, गुप्त नवरात्र जो होते हैं ना, वो उजागर नवरात्रों से ज़्यादा फल देने वाले होते हैं। तो गुप्त नवरात्रों पे जो जो पूजा अर्चना मैं बता रही हूँ वो वो पूजा अर्चना आपको गुप्त तरीके से करनी होती है। छठे नवरात्र पे माता रानी को शहद का भोग लगाइए और शहद जो होता है भोग लगाने से और शहद का दान करने से जिनको भी धन संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है वो धन संबंधित समस्याएं समाप्त हो जाती है।
सातवें नवरात्रि पे माता रानी को गुड़ की वस्तु का भोग लगाइए, जैसे गुड़ के लड्डू हो गए, ठीक है ना, गुड़ से बनी कोई भी चीज़ का भोग लगा सकते हैं और इसको भी दान करें, इससे आपकी गरीबी दूर होती है। आठवें नवरात्रि पे माँ को नारियल का भोग लगाया जाता है, उसके बाद नारियल को दान कर दिया जाता है, इससे परिवार में सुख समृद्धि आती है। अब लास्ट नवरात्र है, नौवें नवरात्र को माता रानी को विभिन्न विभिन्न प्रकार के अनाजों का भोग लगाइए और उसको उसको दान कर दीजिए। मतलब सप्त दल जो होते हैं उनको ले लीजिए, सात प्रकार के जो दल होते हैं इनको लेकर दान कर दीजिए, इससे जीवन में हर प्रकार से सुख समृद्धि आती ही आती है। देखिए गुप्त नवरात्र ज़्यादातर लोग मानते नहीं हैं, लेकिन थोड़ा सा मानना चाहिए, क्योंकि यह टोने टोटके, घबराहट होना, झगड़े होना, गुप्त वाले नवरात्र इसमें बहुत ज़्यादा कारगर होते हैं। साथ में छोटे छोटे उपाय कर लिए जाए ना तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। पहले नवरात्र और दूसरे नवरात्र ना ज़्यादा मतलब बहुत सारा उपाय उपाय नहीं बता रही, परंतु थोड़े थोड़े उपाय करके आप अपने भविष्य को माता रानी की कृपा पा सकते हैं। भविष्य में गुप्त नवरात्र आने ही वाले हैं, जो कि छः तारीख से प्रारंभ होने वाले हैं और पंद्रह तारीख तक लेने चाहिए। साथ ही के साथ ये सारा भोग तो आपको लगाना ही लगाना है, इसके साथ दूध और ड्राई फ्रूट्स और कोई भी एक फल का भोग शाम को लगाना है, मतलब सुबह लगा दीजिए और शाम को पूरा परिवार इसको बांट के खा लीजिए। देखिए गुप्त नवरात्रों की जो पूजा अर्चना वंदना होती है वो गुप्त तरीके से होती है। आप इस दिन सिद्ध कुंज स्रोत का भी पाठ कर सकते हैं, दस नाम रोजाना जप सकते हैं, नहीं तो आप माँ काली, तारा, त्रिपुरा सुंदरी, भुवनेश्वरी माँ, मतलब जितनी भी माता हैं सबके मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। इस याद का याद करें, रोजाना सिद्ध कुंज का पाठ करें। साथ ही दस देवियों का नाम आपको बोलना है, जो मैंने आपको दस देवियों का नाम बताया ना, जिसकी माँ काली, तारा हो गई, त्रिपुरारी हो गई, भुवनेश्वरी हो गई, माँ भैरवी हो गई, ये भी आप बोल सकते हैं। देखो इनमें से आप सारे उपाय भी कर सकते हैं और कुछ उपाय भी कर सकते हैं। भले ही आप जो ना बोए, नारियल ना रखें, लेकिन इन गुप्त नवरात्रों में घर पे कंजकों को बुलाकर खाना अवश्य खिलाएं। अखंड जोत ना जलाएं, लेकिन दुर्गा सप्तशती आप अवश्य और पढ़े, अवश्य पढ़ें। ये सब थोड़ा बहुत जो आपको है वो करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद मंदिर की बात भी थोड़ी कर लेते हैं। आप रोज़ाना माता रानी के लिए दिए ज़रूर जलाएं, लाल फूल भेंट करें और माता रानी से प्रार्थना करें कि आपको डर है, चिंता है, शत्रु है तथा अनजाने संकट की प्रार्थना करें। ऐसा ज़रूर और ज़रूर करें। देखिए इस बार नवरात्रों की पूजा घर के अलावा अलग चौकी लगाने की तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन साथ ही के साथ ये जो नौ दिन है इस दिन पक्षियों को, गाय को काले भीगे चने, चावल, नारियल की गिरी रोजाना अवश्य खिलाएं। इससे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको फल की प्राप्ति होगी। और अगर आप अपनी कुंडली मुझसे दिखवाना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सअप नंबर नीचे दिया हुआ है, केवल आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भेजनी है और समय भेजना है, ताकि आपकी कुंडली मैं पूरी एनालाइज करके फ़ोन पे बताती हूँ। इसके थोड़े से चार्ज हैं, ये बिल्कुल भी फ्री नहीं है। साथ ही के साथ इस बात का ध्यान रखिए कि कुंडली दिखाने के लिए आपको मेरे को व्हाट्सअप करना है और उसके बाद मैं आपको पूरी डिटेल आपको बताऊंगी। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol.